हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये है वाइट वुड फिलर। ये mdf के ऊपर रिपेयर करने के लिए हमने लिया है। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। mdf के ऊपर हमने ये फिलर कील की मरम्मत को किया हुआ हूँ। एक बार करने के बाद में इसकी घिसाई करेंगे। दोबारा इसमें कपड़े की मदद से, गद्दी से, कपड़े की गद्दी बनाकर इसमें सीलर की अच्छे से भराई करेंगे। सीलर भराई करने के बाद में इसमें हम फिर से रिपेयर करेंगे। और रिपेयर करने के बाद में रिपेयर करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि पहला रिपेयर इसमें बैठ जाता है, बैठ जाएगा, उसके बाद में डीको अच्छा नहीं दिखेगा, इसलिए जो है दोबारा रिपेयर कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद फिर कटाई करेंगे। कटाई करने के बाद में हम एस डी एल कंपनी का ऑटो प्राइमर लेंगे। ऑटो प्राइमर इसलिए लेते हैं दोस्तों क्योंकि ये बहुत ही सस्ता होता है, साढ़े तीन सौ रुपये पर लीटर और एक सौ बीस रुपये थिनर आ जाता है। मैंने पाँच लीटर थिनर छः सौ रुपये का लाया, साढ़े तीन सौ का ये ले आया प्राइमर। उसके बाद में मैं पहला कोट इसमें कर दिया हूँ। पहला कोट करने के बाद में इसमें फिर तीन सौ बीस नंबर से इसका हल्का हल्का रफ़ काटेंगे। रफ़ काटने के बाद इसमें एक कोट प्राइमर और कर देंगे इसी कंपनी का। दो कोट प्राइमर होने के बाद में ये इसका बेस अच्छे से तैयार हो जाता है, वाइट हो जाता है। इस पर आप चाहे जो भी कलर कर सकते हैं। अब हमने पावर टेक कंपनी का ऑटो पेंट लिया हुआ हूँ। ऑटो पेंट इसलिए लिया दोस्तों, ये भी साढ़े तीन सौ रुपये का लीटर आता है और एस डी एल थिनर में डाल के हम इसमें दो कोट कर दिया हूँ। दो कोट करने के बाद में देख सकते हैं आप इसकी फिनिशिंग, ये इतना स्मूथ है दोस्तों, हाथ लगाने के बाद में ये ऑटो पेंट होता है। डीको की जगह हमने इसको यूज किया हुआ हूँ। इसमें चमक भी होती है, पार्टी भी एकदम खुश हो गई है कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने टीवी पैनल पे किया हूँ और एक लूअर बनाया हुआ है दीवार पे, उस पे किया हूँ, दोनों दीवारों पे किया हूँ। ये बहुत सस्ता पड़ता है और।